एक इंडियन वेदिन रेसेप्शन लूग जो मैंने पिछले मैने क्रेट किया था एक रेसेप्शन पार्टी के लिए उसी को मैं आज गबारा रेक्रेट करने वाली हूँ ताकि मैं आप लोग के साथ वो लूग शेयर कर सकूँ इसमें स्पेशल यह है कि आज जो मैं सारी पहन करने वाली हूँ वो बैसिकली है मेरी माम की अपनी रेसेप्शन की सारी मतलब उस सारी का एज है 34 इसको रेक्रेट करने का में मोटो यही है कि ऐसे अगर आप लोगों के भी किसी के पास इतना पुराना सारी पढ़ा हुआ है जो वो लोग नहीं पहनते हैं और आप भी उसक प्राइल भी नहीं है बहुत ज्यादा ख़राब लगेगा ओल फैशन लगेगा तो मैं आज वही आप लोगों को दिखाऊंगी कि कैसे आप लोग उस सारी को अपने जेलरी के साथ मिक्सन माच करके अपने ब्लाउज या चोली या कुछ भी है आपके सपास उसके साथ मिक्स कर सकते हैं यह कोई नहीं बोलेगा कि यह 30-40 साल बुराना सारी है बाट देखने से पहले जैसा कि मैं हर बार बोलती हूँ अगर आप मेरे चैनल में नए है अगर आप पहली बार मेरा चैनल जॉइन किये है तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और अगर आ कि आगे चलके मेरे अकाउंट में मेरे चैनल में कोई भी अक्टिविटी हो तो उसका नोटिफिकेशन सीधा आपके पास जाए तो चलिए अभी शुरू करते हैं वीडियो झाल झाल दूस इस मैं फाइनल लोक आफटर गेटिंग रेडी यह मेरी माम की रिसेप्शन की बनारसी सारी है 34 साल पुरानी क्योंकि बनारसी मटीरियल है इसलिए अभी तक शायद यह ठीकी हुई है बट इसका डिजाइन और बैटन आप लोग देखी रहे है आजकल की बनारसी जैसी पिलकुल नहीं है इसलिए मैंने इसको एवरिडे स्टाइल में नहीं पहन के पल्लू को फ्रंट में देके पहना है अभी तक तो है नहीं और रहने से भी मुझे शायद वो फिट नहीं आती इसलिए मैंने इसको मेरी एक सूपर निट सारी की डिजाइनर ब्लाउस के साथ पेर अप किया है as they both are having the same color then for jewelries I went for silver as my sari has silver zaris all over गले में ऐसे ही big pendant वाली statement neck piece with earring पहन लिया दोनों हातों में एक silver bangle set add किया है and look को थोड़ा और classy and traditional बनाने के लिए I added this gorgeous and heavy silver कमर बंद ये मेरी माम नहीं गिफ्ट करा था मुझे मेरी last birthday पे but initially I had no clue what to do with this and asked my mom to return it back to the jewelers but she didn't you know mom is mom और अभी अचानक उनी की सारी को स्टाइल करने के लिए ये काम में आगया maybe this is called karma now back to the point for here on the occasion day I did a french bun with gajras but as today I don't have gajras so I simply made a clean bun and just added a matching mindi and that's it so guys तो ये था मेरा आज का वीडियो I really hope आप लोगों को ये लूक अच्छा लगा होगा अगर लगा है तो please वो मुझे comment section में जरूर बताएगा और अगर इस तरह का वीडियो आप लोग और भी देखना चाते है या कोई दूसरे तरह का वीडियो देखना चाते है वो भी मेरे साथ comment section में शेयर करना बिलकुल मत भूलेगा मैं जरूर कोशिश करूँगी आप लोगों के जो भी suggestion होगा उसके उपर काम करने का आगे तो चलिए मैं मिलती हूँ आप लोगों से दूसरा वीडियो में बहुत ही जल्दी तब तक आप लोग स्वस्त रहिए अच्छे रहिए खुद से प्यार करिए और सबसे प्यार करिए I love you guys bye bye